हेलो व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? आई होप बहुत अच्छे होंगे। आज हम रिव्यू करने वाले हैं kolkata Knight riders की टीम को कि इनकी क्या स्ट्रेंथ एंड वीकनेस रहने वाली है और shreyas iyer को कौन रिप्लेस करने वाला है, कौन कप्तान होगा, आपको पता लग ही गया होगा। तो जानेंगे हम कि क्या उनकी स्ट्रेंथ है या वीकनेस है और इस टीम के पाँच इंपैक्टफुल प्लेयर कौन होने वाले हैं ये भी आपको पता लगेगा। क्या ये टीम क्वालिफाई कर सकती है सेमीफाइनल में, और उसका एक बड़ा रीज़न भी आपको मैं बताऊंगा कि kolkata Knight riders प्लेऑफ में क्वालिफाई कैसे कर सकती है। और अगर आप केकेआर के फ़ैन हैं, आईपीएल के फ़ैन हैं तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं केकेआर की बेस्ट प्लेइंग इलेवन क्या होने वाले हैं, क्योंकि shreyas iyer तो आपको इसमें बहुत मुश्किल ही देखने को मिलने वाले हैं कि इनके जो नए कप्तान हैं, इंटरिम कैप्टन बोल सकते हो, वो है आपके नीतीश राणा। और जो यहाँ इन, इस टीम के जो कोच है चंद्रकांत जी है, काफ़ी ज़बरदस्त कोच है और बहुत शानदार उनका रिकॉर्ड रहा है और हर खिलाड़ी से परफॉर्मेंस लेना जानते हो, तो इसलिए केकेआर की टीम इस बार बहुत सरप्राइजिंग निकल सकती है। आपको पता है इस टीम ने कुछ ज़्यादा चेंजेस नहीं किए, बट ये इंपैक्टफुल टीम हो सकती है। तो पहले इनकी बेस्ट प्लेइंग इलेवन जानते हैं, जहाँ पे ओपनिंग करने वाले होंगे आपके वेंकटेश अय्यर, रहमानुल्लाह गुरबाज, नारायण जगदीशन, नीतीश राणा इनके कप्तान है ही, then Rinku Singh, Andre Russell, Shardul Thakur, Sunil Narine, Umesh Yadav, Varun Chakravarthy, Lockie Ferguson. तो ये होने वाली है केकेआर की प्लेइंग इलेवन पहले मैच को लेकर। तो अब हम आते हैं इनके स्ट्रेंथ की तरफ की क्या स्ट्रेंथ होने वाली है केकेआर की टीम की। तो इनकी सबसे बड़ी स्ट्रेंथ है कि ये सबसे बढ़िया बॉलिंग यूनिट है। चाहे आप बात करिए लॉकी फर्ग्यूसन और उमेश यादव फास्ट बॉलिंग संभालेंगे। इस बार तो शार्दुल ठाकुर भी आगे काफ़ी इंपॉर्टेंट मैचेस में बड़े विकेट निकालते हैं। और बात करें स्पिन फैक्टर में वरुण चक्रवर्ती, सुनील नारायण भी अच्छे गेंदबाज हैं, आंद्रे रसल भी अच्छे हाथ आजमाते हैं गेंदबाजी में। तो बॉलिंग जो है वो केकेआर की इतनी बड़ी प्रॉब्लम नहीं रहने वाली। इनका सबसे बड़ा जो पावरफुल इंपैक्ट है वो यही है। और अब हम आते हैं कि दूसरा क्या स्ट्रेंथ है इनकी, वो है इनके जो फिनिशर है लाइक रसेल है, नारायण है, ठाकुर भी अच्छा फिनिश करते हुए देखने को मिलेंगे। नीतीश राणा को रिस्पॉन्सिबिलिटी अच्छी मिली है, तो मेरे हिसाब से कप्तानी के रूप में आपको निखरते हुए नजर आ सकते हैं नीतीश राणा। तो ये है आपकी स्ट्रेंथ केकेआर की टीम की, सरप्राइज कर सकती है, यंगस्टर्स हैं और बेहतर परफॉर्मेंस करते हुए आपको नजर आने वाले हैं। अब आते हैं कि वीकनेस की तरफ, वो है कि इन एक्सपीरियंस टीम, इनकी जो ओपनिंग है वेंकटेश अय्यर एक सीज़न में तो अच्छे चले, पिछला सीज़न इनके लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं गया। ऊपर से रहमानुल्लाह गुरबाज अब करेंगे ओपनिंग इनके लिए। गुरबाज काफ़ी अच्छा परफॉर्म करते हुए नजर आ सकते हैं, बट इंडिया में इन्होंने इतने मैचेस नहीं खेले हैं, तो एक नया एक्सपीरियंस होगा केकेआर के लिए। तो एक बोल सकते हो कि एक तरीके से गैम्बल है गुरबाज, अगर चल गए तो केकेआर की किस्मत यहाँ जाएगी, अगर नहीं चलते तो केकेआर का जो मिडिल ऑर्डर है वो स्ट्रगल करता हुआ नजर आ सकता है। अब हम आते हैं कि इनकी और क्या प्रॉब्लम है कि केकेआर की टीम आपके जो प्लेयर्स है ना वो कंसिस्टेंट परफॉर्मर नहीं है। ये आपको बड़े से बड़े मुकाबले जिता कर देंगे, बट यहाँ पर जब फेल होंगे ना तो जिता जिताया मैच भी हारते हुए आपको केकेआर की टीम दिख सकती है, क्योंकि बहुत बार इनके साथ ये हो चुका है। और अब जो सवाल आ रहा है कि जो इनकी फास्ट बॉलिंग है ना वो एक्सपेंसिव आपको देखने को मिलने वाली है, यानी कि बहुत ज़्यादा रन लुटाते हुए देखने को मिल सकती है, क्योंकि आपको पता है लोकी फर्ग्यूसन का अभी रिसेंट करियर कैसा रहा है और उमेश यादव का करियर कैसा रहा है। अगर किसी यूनिक गेंदबाज को, नए गेंदबाज को मौका देंगे तो भी वो एक्सपेंसिव हो सकता है मेरे अकॉर्डिंगली। तो गेंदबाजी में इनकी बस मेरे को यही कमी लगी है और इस टीम की वीकनेस में, बट ये टीम आपको अच्छा करते हुए बहुत बैलेंस टीम है। वेंकटेश अय्यर भी काफ़ी बेहतरीन खिलाड़ी हैं, कंसिस्टेंट रहे डोमेस्टिक में और ये सरप्राइज कर सकते हैं। तो अब हम जानते हैं कि इनके टॉप फाइव इम्पैक्ट प्लेयर कौन से हो सकते हैं केकेआर के। तो नंबर वन पेज में रखूंगा सुनील नारायण को। भाई बहुत ही बेहतरीन खिलाड़ी है, गेंदबाजी या बल्लेबाजी में आपको हर तरीके से कंट्रीब्यूशन देना जानते हैं और काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं केकेआर की टीम के लिए। कप्तानी के दावेदार चल रहे थे ये, बट नारायण के ऊपर कितनी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है इस फ्रेंचाइजी की, ये आप उनकी परफॉर्मेंस से ही आपको पता लगेगा। तो सुनील एम जो नारायण है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट खिलाड़ी रहने वाले हैं नंबर वन में, टॉप परफॉर्मर में। सेकंड पे आएंगे आपके शार्दुल ठाकुर। भाई इस टीम ने इनको लिया ही क्यों है, इनकी कैपेबिलिटी की वजह से कि जो शार्दुल ठाकुर है वो अच्छी बल्लेबाजी भी कर सकते हैं और गेंदबाजी में तो उनसे आप कहीं भी गेंदबाजी करा सकते हैं, चाहे तो डेथ ओवर में करा सकते हैं या फिर उनसे बिगनिंग में करा सकते हैं। तो मेरे हिसाब से इनको डेथ ओवर के लिए तैयार करेगी मेरे हिसाब से केकेआर की टीम। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं शार्दुल ठाकुर इस साल के लिए और आपको काफ़ी सारे मैचेस जिताते हुए दिख भी सकते हैं। तीसरे पे आएंगे आपके आंद्रे रसेल। तो भाई रसेल भी बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। चंद्रकांत जी इनके साथ सबसे ज़्यादा टाइम स्पेंड करें, लाइक इस बार आपको रसेल ज़्यादा पागलपन देखने को नहीं मिलेगा, एक मैच्योर बैटिंग भी आपको देखने को मिल सकती है रसल से। जहाँ कोई एंकर इनिंग खेल रहे तो रसल आपको डेढ़ सौ, एक सौ चालीस के स्ट्राइक रेट से बल्लेबाजी करते हुए देखे तो वहाँ पे रिस्क फ्री क्रिकेट रसल खेलने वाले मेरे हिसाब से। फोर्थ में रखूँगा नारायण जगदीशन को। ये डोमेस्टिक के बहुत खतरनाक खिलाड़ी रहे हैं और अगर केकेआर इनको मौका देती है प्लेइंग इलेवन में एक इंपैक्टफुल प्लेयर आपको खेलते हुए देखने को मिल सकते हैं। फिफ्थ में मैं रखूँगा रिंकू सिंह को। पिछले साल इन्होंने एक दो मैचेस जिताए थे केकेआर को, बट प्लेऑफ में नहीं जा पाए। इनके ऊपर बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी रहने वाली है रिंकू सिंह के ऊपर कि कितने बेहतरीन खिलाड़ी है, टैलेंटेड हैं और इनकी बल्लेबाजी पर बहुत कुछ निर्भर करने वाला है। मिडिल ऑर्डर में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल इनको मिला है। तो मेरे हिसाब से ये पांच इंपैक्टफुल प्लेयर होने वाले हैं केकेआर के लिए। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।